के कम से कम दो तीन लाग से पूरा मुस्लिम भोमत पूरे दिलो जां से चंद्री चंदकर क्षा Defi है और तीन बार तीनों को अज्मार और और मुस्लिम के साथ है जितना है नमस्कार मैं सुभावसकुमार अभी मेरी मौजुद्गी है विजनावर जिले के नगीना होट सीट पर अभी हम बातचीत करेंगे कि यहां से जो चुनाव लड़न है चंसेखार आजास जी आजास सबसे पहले स्वागत है आपका क्या नाम होगा इसके लोग किसे चाहते हैं बढ़िया नेता कौन है और आप लोग वोड़ देंगे देखो जी मुद्धा तो यह है कि यहां दो हजार मतलब तीन चार चुनाव हो गए उसके लोग सबागे तो कोई आदमी पिर्तियासी यहां बड़े अखरा नहीं उत्रा पहले सबसे पहले यहां पिर्तियासी बना यस्वीर धोबी सपा से पहले चुनाव में उससे बोलना तक भी नहीं आता था और मेरी हाई प और जब वो संसत पहुंचे तो उन्होंने धमाल मचा दिया कोई मतलब वो पारला मिंड में मिटिंग उटिंग वगरा थी उन्होंने उस पर अब्जक्शन मिठाया था तो कुल मिला के वह आप इस छेत्र के संसत थे मगर वो भी इतना यहां खरे नहीं उतर पाए जितना उ गई वीजेपी का कंडिडेट आ गया समझे वीजीपी वीजेपी को जिता दिया अब वीजेपी बढ़या नहीं लगी तो अपके मुलक नागर आ गया है वो गिरिच्चन जाटा हो तो सोचा के दो दो आजमालिये तीसरों को और अजमाले तो तीसरे को अजमाया तो वह भी करे से बिचारे गरीफ को भी अजमालों गरीब घर से हैं तो कुल मिलाके यह है पके जंता का इरादा यह है कि कम से कम दो तीन लाग से पूरा मुस्लिम भोमत पूरे दिलो जान से चंद्रिसेकर को चुना अबढ़ा रहा है और तीन बार तीनों को अजमालिया चौति बार चंद्री सेखर को अजमार है और नैटور का पूरय का पूरा यानी कि 100 मैं सव चंसेखाराजाद यानी रामड को जा रहा है भीम आर्मी के चीफ हैं और यहां से लोगसभा नगीना से चुनाऊ लड़ रहे हैं बाथ किया जाए रहे हैं कितनी चुनाओं नहीं है यह बोले हैं कि यह मेरा चुनाओं नहीं है जनता का चुनाओं अगर एक बार मुझे दिल्ली पालिया में तक आप भेशते हैं तो आप लोग की आवाज को उठाने यानि बुलन करने का तारी यह चंसेखर रामड करेगा क्या आप लोग को लग रहा है कि सेखर कुछ ऐसा कर पाएंगे तो एक बात बताओं मैं मायवती जब चुनाओं लडी थी तो बिजनौर से उनकी सभा थी तो उनके हाथ में साइकल लेती ती डोल वाला आगे रहता था और फी डोल बजाता जाता था और मतलब यह भी नहीं जानते थे कि मायावती है कों कहा कि रहने वाली क्या है क्या नहीं उसने बढ़ चलके मीनत करी उसका फ़लोसे मिला वो मुख्य मंतरी में नहीं अब मुख्य मंतरी से ये है उनकी चाबी बीजेपी के हाथ में पहुच गई तो लोग बाद परेशान होगा एस्वियर हरी मुसल्मान जो है एक जगा मिलके ही काम कर सकते हैं अलग अलग तो भी बेकार हम भी बेकार और दूसरी बात रही पहुंचाने की तो इंशाललह उम्मीद है चंदुसे का राजाज जो है बहुत अच्छे वक्ती है जैसे है तो मालदार है नहीं वह एक बाद बताओ जो गरीब आदमी होता है गरीब आदमी की जो धंसे जो गई है और लियाजा यह बिल्कुल उक्तावा चेरा है और इंशाललह मुसल्मान जो है इसे पहुंचा के ही दम देंगे परताओ जी यह बताईए मुस्लिम श्रमदाई जी तरीके से आप दावा कर रहे हैं कि इस बार किसी की दाल नहीं किलने वाली है नगीना में सिर्फ चन्सेखर रामड तो क्या लग रहा है कि चन्सेखर रामड यहां से जब जीते हैं तो मुस्लिम श्रमदाई के लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे यह देखो एक बात बताओ मैं अगर चन्द्रसेखर रामड अच्छा नहीं करने के तो तीन बार वातीन बार तीन को इसे भी अजमा लेंगे और उम्मीद ये है अगर ये गलत दिले तो इन्हें भी उखाड़ फेक देंगे अगर ये नों ने सही काम किया तो इन्हें आगे को इसका वो मिलेगा और मैं ये समझता हूं कि काम सही करेंगे और बढ़िया काम करेंगे गरीब परिवार से चर्चा बंद्रिया तो कुल मिलाके ये है गरीब की आवाज को गरीब सुन सके अगर इसने सुनी तो ठीक ना सुनी तो भी जन चले आगा किसी पांच वहीं तलास करेंगे तो अगर ये खरा उत्रा तो ये मुख्यमंतर ही बनेगा और गलत उत्रा तो जनता इसे निकाल दे नहीं जानते हैं पर हम भी एक चीज यह नहीजाद तक जान पाएं कि पूं को रावर क्यों कहते हैं हिमादार है जहां कोई मसला होता जैसे हात्रस की बच्ची का मसला था वो मह पहुंच गया जैसे दिल्ली का मामला था मुस्लिम उसका CA का महा चले गए अल गए अभी एक आजब गल का मामला था महा किसी SC के साथ उसने कोई महा गलबल होई किसी के तो महा उन्होंने ये जवाब दिया कि मैं जब बैड़ जऊंगा तो उठने का नाम नहीं लूँगा और जब बैड़ जऊंगा तो तुम मुझे उठा नहीं सकते अपनी मांग पूरी कर गए उठ्टूँआ तो मौके जो अधिकारी लोग थे उन्होंने उन्होंने समझाया समझा के उन्होंने कहा कि इनके F.I.R दर्द हो जानी चाहिए तो उन्होंने उस चीज को मान लिया और अपने में रिटन आ गए तो उन लोगों को जो था थोड़ा सा होसला बढ़ा जब वह पहुंचे तो मैं यह समझता उनकी F.I.R दर्द हो गए होगे इन्हीं दर्दी नहीं हो रही थी तो ऐसे नेता कि तो जो आदमी बुलावे धायदनी पहुंच जावे और उनका पच्छम लहरा रहा है आज कुछ है कल कुछ है पहले चुनाओं में कुछ और था और आने वालों में तो वह देगी हो तुम धमाल मचा देंगे ताव जी चलती जलती यह बताइए चंसेखर रावड पहले तो कही क्लिस्टोर्स हैं तमाम लोगों को लेकर जो चलते हैं क्या लग रहा है कि उनको यह सब सारी सुड़ाई एलाव करने का क्या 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 कारण है यह पूछना चारा नहीं आप उनका कारण यह है देखो इसी में अगर मुसल्मान होता कोई और अधर होता तो उसे इतनी सेकोर करन यह है कि एसी का वोट हर उसको चाहिए पार्टी को का बता रिएगए ए को छाहिए चाहे चाहे शपाह हो चाहे बसपाह हो चाहे चंद्र सेकर अगर हमने ऐसी हरकत को पूरा सड़कों पे आ जाएगा जो जान वारी हो जाएगी जवाब भी नहीं दिया जाने का तो इस है बस्पा तो बिल्कुल खतम हो चुकी और वो यह ढूंड रही है कि कम से कम जो सफाहार जा जितनी भी सीटे हैं अगर मैं मुसल्मान इसके सामने दिखाई देगा कि हाँ इसकी वो बन नहीं है रेपोटिशन तो मुसल्मान उसी पर धकिला लगा देगा वो सिट निकाल देगा और उसे यह दीग रिया कि हैं सपाह जीत रही तो पूरी जान अपनी सपवे इमानदारी के साथ अला देगा मगर वो ऐसा नहीं करने का बहुत स सब्सक्राइब करेंगे अगे इसका जबन करा आते हैं चले भी जाते हैं पांच साल का दोर खट्म भी हो जाता है तमाम वादे करते हैं कि इस बार हम यह करके जाएंगे हमारे लिए आप बढ़न कर देंगे जीतने के बाद कोई प्रत्यासी दिखता नहीं यहां तक कि अग अगर हमारे आयम तो भाई कहँएंगे, ताहब नहीं कहने के, और देखो जो गरीब आदमी होता, वही गरीब की बात को सुनता, और जो बड़ा होता तो उसे तो सहाबी कहे के बुलाना पड़ता, रहा मसला चुनाओगा, तो देखो गरीब आदमी ही गरीब की आवाज उठा मैं अपने जैसे सब्सक्राइब, अभी का मसला यह है, आपको जैसे वह है, आप पार्टी के, तो केजरी वाल, वो जेल में है, उनकी बीवी की स्पीस सुनता था मैं, उन्होंने च्छे उक्सन रखे, तो दिमान तो देखो जी, अगर आपके सामने कोई भी छे रखेगा, तो यह कादी पूरी कर देगा, अब यहीं देख लो, आप मसला, हाथ का, पांसो रुबाया कट्टा, आपको बता हूँ, साथ सो रुबाया कट्टा, दोवजार का हो गया, उसमें पैतालिस किलो, साचालिस किलो कर दिया, किशान परेशान है, तम यह आप कहते हैं, कि आए अब यह समझे लो, पूरा किशान परेशान है, चल्क पंजाम में, हर्याने में, यूपी में, अब यूपी का तो किसान तोड़ा था, दबा कुछला यू है, यह इधर चुनाओ है, उधर का किसान की जो आवाज है, एक है, अब गन्ने का भाव है, जो भी रैट बलाया, प इस बार तो देखो जी, हम तो यह चावे, मुख्य मंतरी अखलेश, वो, अल्ला मेरी तोब पिर्धान मंतरी, हम तो बेहन को चारा थे, बेहन मायावती बन जा, मगर उसकी चावी उनके हाथ में है, और उम्मीद यह थी, अगर थोड़ा से चावी खोल दे, लेता जो बनता जेल में जाने के बाद ही बनता, अब वो यह चारे, मैं तो परेश के कपले पेनू, और अराम से अपने घर बेटू, वन्हा तो मेरी जाच हो जाएगी, अन्नी तो पिर्धान मंतरी होती, सब लोगों के दिमाग में था, बेहन मायावती को पिर्धान मंतरी बना दे, समझे चर्चे यह थे, कि मतलब जो आच्यार सहिंता लगने के बाद, बेहन मायावती को पत्ते खोलेंगी, तो हो सकता कि गड़बंदन में सामीलो जा, अगर यह तीनों सामीलो जाते तो वास्ताव में जैसे कांग्रेस ने कहा था कि पिर्धान मंतरी की दावेदार है, तो यह ए गड़ती तो अपनी सारी छितम कारेका, नगेना नगीना से सबस्ताव का में सीधा चेका, और score को अधिए। सब्सक्राइब करने के लिए हमारे साथ बातचीत करने के लिए हाजी खुरसीद जी थे इसे बातचीत की है नगीना लोग सभा को लेकर आपकी क्या रहा है कमेंट बाग में प्यारा सा कमेंट जरू करिएगा हम आपको फिर मिलेंगे किसी और दूसरे वीडियो में तब तक के लिए जाहें